ये देखिए फ्रेंड्स, जो मैं पानी की बकेट्स भर कर रखती हूँ, उनकी क्या हालत हो गई है, उनमें सिर्फ और सिर्फ मिट्टी मिट्टी नज़र आ रही है। पूरा टेरेस अस्त व्यस्त हो गया है। तो कैसे तो इसे लगाएँगे समझ में नहीं आ रहा है। काफ़ी लॉस जो है मुझे हो गया है अपने गार्डन में, पूरी चीज़ें मेरी इधर से उधर, गमले गिर गए हैं। तो देखिए वीडियो में दिखाती हूँ कि क्या-क्या आज गार्डन में मेरे हो गया है। हेलो फ्रेंड्स, और ये देखिए कितनी बुरी हालत जो है हमारे टेरेस की हो गई है। पहले तो जो तेज़ इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है उससे प्लांट्स का बुरा हाल हो गया, और अब ये देखिए पूरे पौधे उखड़ गए, कितने सारे गमले जो हैं टूट गए हैं। तो इन्हें समेटना इतना मुश्किल लग रहा है, पूरा छत इतनी गंदी हो गई है, इतनी मिट्टी, और बारिश तो आई लेकिन इतनी हल्की फुल्की सी बारिश आई है, उसका कोई इफेक्ट भी इतना नहीं हुआ। और तूफान ने पूरी तबाही सी जो है गार्डन में मचा दी है। देखिए बहुत मुश्किल हो जाता है इसे मैनेज करना, काफ़ी गर्मियों में काम करना वैसे ही ऑलरेडी काफ़ी मुश्किल होता है। और अब आप ये देखिए कितनी ज़्यादा एक तरह से मैं ये कहूँ विनाश लीला सी हो गई है। अब इन सबको समेटना, देखिए जो बॉन्जाई प्लांट है कितना अच्छे से इसमें लगा हुआ था और यहाँ पे मैंने स्टैंड पे लगाए हुए थे। और ये देखिए, और ये बास्केट तो मैं अगर ये कहूँ कि इस तरीके से जो मैं हैंगिंग बास्केट्स को जो ये लगाती हूँ वो सब तो मैंने पहले से ही नीचे उतार के रख दी थी। इस वजह से ही मैं थोड़ा सा हैंग करने वाली बास्केट्स का कम, बहुत कम इस्तेमाल करना पसंद करती हूँ, क्योंकि टेरेस पर जब ये गर्मियों की आंधी तूफान आती है तो नीचे ही थोड़ा सा गिरने का भी डर लगता है, ये भी लगता है कि साइड में नीचे ना गिर जाए तो किसी को नुकसान हो। तो इसलिए मैं पहले से काफ़ी चीज़ें तो मैंने उतार कर रख दी थी, लेकिन आंधी इतनी ज़्यादा थी कि देखिए काफ़ी सारे जो है पॉट टूट गए। और इस समय रिपोर्टिंग करना इतना मुश्किल होगा क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है और प्लांट्स किस तरीके से सर्वाइव करेंगे। और ये तूफ़ान जो है काफ़ी कुछ तबाही लेके आते हैं, क्योंकि पॉट्स जो होते हैं देखिए प्लास्टिक के होते हैं, वो टूट भी जाते हैं अगर बार बार कुछ प्लांट्स जैसे हैवी हो जाते हैं। तो अब ये देखिए पूरा बॉन्जाई जो है मेरा उलट गया है। और अभी तो देखिए इसकी मैं रिपोर्टिंग नहीं करती हूँ, ये काम जो है मैं सितंबर के अंदर जो है इस काम को करती हूँ। ये देखिए अभी तो क्योंकि बड़ी मुश्किल से आप भी जानते हैं तैयार करना इतना मुश्किल होता है, और इस तरीके से एक आंधी तूफान से हमारे जो हैं प्लांट्स इतने हद तक डैमेज हो, पूरा सिस्टम में अगर ये कहूँ ख़राब हो जाता है, सब कुछ ऊपर है उसे नीचे उतारना पड़ता है। और देखिए मेरा बनाना का प्लांट जो है वो काफ़ी डैमेज हो गया, वो नीचे क्योंकि थोड़ा सा बनाना का प्लांट बड़ा हो जाता है और वो बकेट पूरी गिर गई तो वो भी डैमेज हो गई है। ये देखिए ये बकेट जो है मेरी यहाँ से टूट गई है पूरी, पर अभी तो देखिए इसका काम चलाना पड़ेगा, बारिश के समय ही मैं देखूँगी। बस ये थोड़ी सी मेहरबानी है कि जो ये फ्रूट प्लांट थे ये बच गए हैं और कद्दू की बेल पूरी ऊपर से जो है गिर गई है। देखिए हालाँकि कद्दू थोड़ा बचा हुआ रह गया और मैं इसकी हार्वेस्टिंग भी कर लूँगी, काफ़ी हैवी हो गया है ये। और ये देखिए पूरी की पूरी बेल जो है सारी डैमेज हो गई है, पूरी नीचे गिर गई है देखिए।
देखिए फ्रेंड्स, कितना कुछ अस्त व्यस्त हो गया, इसे समेटने में बहुत ज़्यादा टाइम जो लग जाएगा। सुबह उठ के जब मैं अपने टेरेस पर आई, रात को ही लग गया था कि काफ़ी कुछ हुआ होगा गड़बड़, क्योंकि ये देखिए कितनी ज़्यादा गंदगी और इसको साफ़ करना। इसमें होता क्या है कि एक्चुअल में इस तरीके से अगर पॉट टूट जाते हैं, गिर जाते हैं, तो फिर इस समय गर्मियों में जो है प्लांट का सर्वाइव करना भी कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है। बहुत मुश्किल से हमारे जो है प्लांट काफ़ी वैसे ही सर्वाइव कर रहे हैं। देखिए मेरे जो गार्डन का सामान है सारा तितर बितर जिसे कहते हैं हो गया है, बट मेरा ड्रैगन फ्रूट बचा हुआ है, इसीलिए मैं ड्रैगन फ्रूट को थोड़ा साइड में बिल्कुल करके लगाती हूँ ताकि इसको दिक्कत ना हो। और ये देखिए फ्रेंड्स, जगह जगह पर इस तरीके से पॉट गिरे हुए हैं, कहीं पर कुछ गिर गया है और ये सारे लिली के प्लांट्स ख़राब हो गए हैं देखिए इस तरीके से, और ये सारी बकेट्स वगैरह गिर गई हैं। इन्हें अब काफ़ी हद तक यहाँ पर से देखिए जितने सारे ये पॉट होते हैं ये सारे गिर जाते हैं। इन्हें अभी मैंने उठा के जो है रखा है और काफ़ी तरीके से इन्हें लगाया हुआ भी है, बट वही है काफ़ी नुकसान जो है हो जाता है। तो आंधी तूफान के तो कुछ भी नहीं कर सकते। हालांकि मैं जब गर्मियाँ आती हैं तो पूरी तरह से ध्यान रखती हूँ, इसलिए हैंगिंग बास्केट्स का कम से कम जितना हो सकता है इस्तेमाल करती हूँ, क्योंकि टेरेस पर इतनी आंधी चलती है। इसीलिए सभी फ्रूट प्लांट के साथ देखिए जिस तरीके से मैं आपसे कहती हूँ एक सपोर्टिंग सिस्टम रखिए। देखिए जितने भी मेरे फ्रूट प्लांट्स हैं मैंने मोस्टली जब पुराने भी हो गए हैं, हालांकि मैं हम बोलते हैं कि एक दो साल बाद आप हटा दीजिए, पर मैं एक भी सपोर्टिंग सिस्टम को नहीं हटाती हूँ। इस तरीके से देखिए हमेशा, वरना मेरे एक भी फ्रूट प्लांट टेरेस पर नहीं बचे। इसलिए हमेशा जब भी मैं वीडियो शेयर करती हूँ तो आप लोगों को कहती हूँ कि जब भी आप अपने टेरेस पर कोई फ्रूट प्लांट लगाते हैं तो इस तरीके से एक सपोर्टिंग सिस्टम आपको देना बहुत ज़रूरी है, वरना इतने आंधी तूफान में आप सोचिए इतने बड़े-बड़े जो गमले गिर जाते हैं। कभी देखिए मेरे अभी बनाना का प्लांट भी गिर गया है, ये पपीता भी गिर जाता है, लेकिन उसमें ये होता है कि मेरा प्लांट डैमेज नहीं होता है। तो मैं इसीलिए हमेशा इस तरीके से जो है एक सपोर्टिव सिस्टम दे के रखती हूँ। छत पर इतनी ज़्यादा कली क्लीनिंग की गई है, सफाई की गई है, उसके बाद इतनी ज़्यादा जो है गंदगी हो गई है, पूरा डैमेज और अस्त व्यस्त हो चुका है गार्डन। देखिए मैंने जो ये इस तरीके से थोड़ी सी फ्रूट प्लांट के लिए चादर वगैरह लगाई हुई थी, सब की सब नीचे आ गई। आप सोचिए मेरे लिए कितना ज़्यादा काम जो है बढ़ गया है। काफ़ी देखिए बनाना की लीव्स भी काफ़ी जो टूट गई हैं। और देखिए जो आम लगे हुए हैं वो दोनों अभी जो है लगे हुए सुरक्षित है, पर दूसरे जो प्लांट है इसमें देखिए कुछ फ्रूट्स जो है झड़े हैं, बट काफ़ी सारे अभी भी लगे हुए हैं, ऐसा नहीं है। बट हाँ, इतना तूफान आता है तो इसमें गिरने के फ्रूट्स जो होते हैं चांसेस ज़्यादा होते हैं। वो जो बड़े दशहरी आम हैं वो काफ़ी हद तक सेट हो चुके हैं, तो वो कम आंधी से बहुत कम गिरते हैं। तो यहाँ पर देखिए बोर भी थोड़ी झड़ गई है क्योंकि इतना आंधी तूफान।
की वजह से काफ़ी जो है तो पहले तो गर्मी और ऊपर से इस तूफ़ान की वजह से काफ़ी जो है लॉस हो रहा है। तो पूरे गार्डन को मुझे बहुत ज़्यादा समय लगने वाला है इसे ठीक करने में, पूरे टेरेस को, क्योंकि जो पॉट हैं वो टूट गए हैं तो उनको कुछ को मुझे इस तरीके से मैं अभी चेंज तो मैं नहीं करूँगी, किसी दूसरे पॉट में उसको सपोर्टिंग करके मैं रखने की कोशिश करूँगी। और ये देखिए काफ़ी सारे इस तरीके से मेरे जो ये बॉन्साई जो होते हैं, अगर आप, मैं इसलिए ये जो स्टैंड मैंने प्रेफर किए थे इसीलिए कि थोड़ा सा ये हाइट पर ना रखती हूँ, क्योंकि ये गिर जाता है तो पूरा प्लांट ही इसके अंदर से निकल जाता है ये। तो अब देखिए काफ़ी एक मेरा मिट्टी का तो अभी टूट गया था रात को ही, तो मैंने उसे तो अभी सुबह सुबह आकर उसको लगा दिया है, वरना इतनी मेहनत साल की जो मेहनत मैंने चार पाँच साल से इस प्लांट को रेडी किया है। देखिए ये थोड़ा प्लांट जो है काफ़ी अच्छी ग्रोथ इसकी हो गई थी और काफ़ी हेल्दी हो गया था, तो ये देखिए टूट गया। तो मेरे पास इस तरीके इसका पॉट था, तो मैंने अभी तो इसे एज इट इज़ जो है इसके अंदर लगा दिया है। और ये देखिए अभी करती हूँ अपने गार्डन को। दिल्ली में जो इस बार तो क्लाइमेट्स का कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, काफ़ी आंधी तूफान में अगर ये कहूँ यहाँ पर आ रहे हैं तो काफ़ी डेली कुछ ना कुछ लॉस होता है, बट इस बार तो कुछ ज़्यादा ही गमले वमले सब गिर गए हैं। एक तो गर्मी से परेशान और ऊपर से इस तरीके की दिक्कतों का सामना जो है करना पड़ रहा है। तो चलिए देखते हैं, पूरे terracegarden को अब ठीक करते हैं इसको, ये काम बहुत इम्पोर्टेंट है। Thank you.